सभी को नमस्कार। हिंदी डिजिटल कक्षा में आपका स्वागत है। मेरा नाम A Anita, Hindi CRT, KGBV Raipur, जिला सिद्दीपेट। चलिए बच्चों, ये चित्र देखिए, पहचाना? हाँ, यह नौवीं कक्षा का पाठ है रमज़ान। आज मैं आपको रमज़ान पाठ के आखिरी दो अनुच्छेद पढ़ाऊंगी। रमज़ान Ramzan के महीने में तीस दिन उपवास रखते हैं। यह हमने पाठ के पिछले भाग में देखा था। आज का पाठ देखेंगे। रमज़ान के रोज़े पूरे होते ही अगले दिन ईद उल फितर मनाते हैं। ईद उल फितर अगले दिन मनाते हैं, यानी नेक्स्ट डे। ईद उल फितर को रमज़ान भी कहा जाता है, ईद भी कहते हैं। यह त्यौहार शव्वाल महीने के पहले दिन मनाया जाता है। यह शव्वाल के महीने का पहला दिन होता है, यानी दसवें महीने का पहला दिन। इसके एक दिन पहले चांद को देखकर दूसरे दिन ईद त्योहार मनाते हैं। షవ్వాల్ నెలలోని మొదటి రోజు చంద్రుని నెలవంక చూసిన తర్వాత జరుపుకునే పండుగ। ईद के दिन सब नए कपड़े पहनते हैं, इतर लगाते हैं। इतर, इतर यानी सेंट, अत्तर। इस दिन विशेष रूप से शीर खुरमा बनाते हैं। अलग-अलग भोजन बनाते हैं, लेकिन उसी के साथ विशेष रूप से सेमई, सेवइयों का खीर बनाते हैं, स्वीट बनाते हैं।
ईद की नमाज ईदगाह में पढ़ते हैं। ईदगाह ईदगाह यानी ईद के दिन नमाज पढ़ने की जगह। यहाँ छोटे, बड़े, अमीर, गरीब एक साथ मिलकर पंक्तियों में खड़े होते हैं और नमाज पढ़ते हैं। एक पंक्तियाँ यानी एक लाइन लाइन में सब खड़े होते हैं और नमाज पढ़ते हैं। यह दृश्य देखने लायक होता है। देखिए यहाँ पे एक लाइन में खड़े होते हैं और नमाज करते हैं। ये दृश्य देखिए कितना सुंदर लगता है। नमाज होने के बाद गले मिलते हुए ईद मुबारक कहते हैं। एक दूसरे को विश करते हैं। इस खुशी में विविध धर्मों के लोग भी भाग लेते हैं और ईद की शुभकामनाएँ देते हैं। इस तरह धार्मिक सद्भावना से वहाँ के वातावरण की शोभा और भी बढ़ जाती है। वहाँ का वातावरण, माहौल बहुत सुंदर दिखता है। Ramzan का पर्व सामाजिक दृष्टि से भी महत्व है। व्यापार में भी वृद्धि होती है, कई व्यवसाय वालों को जीविका मिलती है। व्यापार वृद्धि होती है यानी व्यापार बढ़ता है, जीविका मिलती है, उपाधि मिलती है। किस तरह से उपाधि मिलती है? Ramzan के महीने में फलों के, मिठाइयों के, खिलौनों के, कपड़ों के अलग अलग दुकानें लगती हैं। इस तरह से सब लोगों को काम मिलता है और उन्हें उपाधि मिलती है, सब लोग पैसे कमाते हैं। यह त्यौहार शांति, अहिंसा, त्याग, परोपकार, न्याय, धर्म आदि गुणों का विकास करता है और हमें मानवता के पथ पर बढ़ने की प्रेरणा देता है। उपवासों का यह पावन धर्म हमें सद्भावना के सूत्र में बांधकर मानव कल्याण का संदेश देता है।
सब मिलजुल कर रहते हैं। बच्चों, समझ में आया पाठ? कुछ शब्दार्थ देखेंगे। शब्दार्थ, इतर, अत्तर, सेंट, ईदगाह, ईद के दिन नमाज करने की जगह, प्रेयर प्लेस, वृद्धि, बढ़ना, पावन, पवित्र। उसी के साथ कुछ विलोम शब्द देखेंगे। पहला, आखिरी, नए, पुराने, अमीर, गरीब, धर्म, अधर्म, बढ़ना, घटना। अब आगे अब कुछ गृह कार्य देखेंगे। गृह कार्य, अर्थग्राह्यता प्रतिक्रिया में उपवास का यह पावन पर्व हमें मानव कल्याण का संदेश देता है। कैसे, इसे आपको स्पष्ट करना है। उसी के साथ अभिव्यक्ति सृजनात्मकता, किसी एक त्योहार पर शुभकामना ही शुभकामनाएं देते हुए संक्षिप्त में एसएमएस लिखना है। समझ में आया बच्चों पाठ? धन्यवाद।